दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की पहली खबर, बिहार में अभी नहीं लगेगी लॉकडाउन, लेकिन नियम होंगे सख्त। ओमिक्रॉन की समीक्षा कर रही बिहार सरकार, कोविड गाइडलाइन का पालन अनिवार्य, बाहर के यात्रियों पर विशेष नजर। जी हां, देश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते केस को लेकर बिहार सरकार खासा चिंतित है। सीएम नीतीश कुमार सहित स्वास्थ्य विभाग के मंत्री और तमाम अधिकारी इससे निपटने की तैयारी में जुटे हैं। मुख्यमंत्री स्तर पर इस बात की समीक्षा की जा रही है कि किस तरह से लोगों को कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से बचाया जा सके। सरकार की तरफ से फिलहाल लॉकडाउन तो नहीं लगाया जाएगा और ना ही कोई कर्फ्यू लगाई जाएगी, बल्कि कोरोना गाइडलाइन को और सख्त किया जाएगा। बिहार सरकार नए वेरिएंट को देखते हुए आम लोगों के लिए और खास लोगों के लिए गाइडलाइन तैयार करने वाली है। फिलहाल इस ओमिक्रॉन की समीक्षा की जा रही है, इसके बाद ही गाइडलाइन को अंतिम रूप दिया जाएगा। हालांकि आपको बता दें कि 1 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर तक गृह विभाग की तरफ से जारी गाइडलाइन में बाजार, पार्क, शिक्षण संस्थान, हवाई अड्डे, बस अड्डे, रेलवे स्टेशन, शादी ब्याह श्राद्ध को ध्यान में रखा गया है। बिहार सरकार के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक ओमिक्रॉन को लेकर गाइडलाइन सख्त बनाया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, बिहार में आठ दिनों में सैंतीस कोरोना पॉजिटिव। सीएम नीतीश के आदेश के बाद 24 घंटे में सिर्फ एक लाख छियासठ हजार लोगों की जांच। जी हां, ओमिक्रॉन के खतरे के बीच कोरोना डरा रहा है। दिसंबर में खतरा कुछ ज़्यादा ही दिख रहा है। आठ दिनों में सैंतीस नए मामलों ने चिंता बढ़ा दी है। यह हालत तब है जब सीएम के आदेश के बाद भी स्वास्थ्य विभाग दो लाख जांच नहीं कर पा रहा है। जांच बढ़ाई जाए तो मामला भी बढ़ जाएंगे। बिहार में एक्टिव मामलों की संख्या भी हर दिन बढ़ रही है। बीते 24 घंटे में 9 मामले नए सामने आने के बाद एक्टिव मरीजों की संख्या 35 हो गई है। तेजी से बढ़ते मामले को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने अलर्ट भी जारी कर दिया है। जांच की संख्या बढ़ाने के साथ ही नए वेरिएंट को लेकर सतर्कता का निर्देश है। अगली बड़ी खबर, विदेश से पटना आए पांच लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव। सिंगापुर के दो और नेपाल के तीन लोग मिले पॉजिटिव। अब वायरस के स्ट्रेन को लेकर होगी जीनोम सीक्वेंसिंग। जी हाँ, विदेश यात्रा से पटना आए पांच लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। इसमें दो सिंगापुर और तीन नेपाल से आए हैं। एक साथ पांच लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आने से हड़कंप मच गया है। स्वास्थ्य विभाग में कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और सैंपल कलेक्शन के साथ अब जीनोम सीक्वेंसिंग की तैयारी चल रही है। स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि संक्रमितों के संपर्क में आए लोगों की जांच की तैयारी की जा रही है। Civil surgeon doctor Vibha Kumari का कहना है कि जांच का दायरा बढ़ाया जा रहा है।
बड़ी खबर, रेचल के हुए तेजस्वी यादव पहले सगाई फिर अग्नि के साथ फेरे, लालू राबड़ी सहित यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश पत्नी के साथ शामिल हुए। जी हाँ, बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव गुरुवार को रचेल के साथ परिणय सूत्र में बंध गए। दिल्ली के साकेत स्थित मीसा भारती के सैनिक फार्म हाउस पर विवाह समारोह संपन्न हुआ। पहले दोनों की सगाई हुई, उसके बाद परिवार के समक्ष तेजस्वी रचेल ने अग्नि के साथ फेरे लिए। कार्यक्रम में पिता लालू प्रसाद यादव, मां राबड़ी देवी, बहन मीसा भारती, भाई तेज प्रताप यादव और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव भी पत्नी डिम्पल के साथ शामिल हुए। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव और उनकी पत्नी रेचल बचपन के दोस्त हैं। करीब सात साल पहले दोनों एक दूसरे के करीब आए। रेचल चंडीगढ़ के व्यवसायी की बेटी है और हरियाणा की रहने वाली है। वहीं अगली बड़ी खबर, तेजस्वी की शादी में नीतीश चाचा का छलका दर्द, बोले समाचारों के माध्यम से मिली है जानकारी। जी हाँ, बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के परिणय सूत्र में बंधने पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बधाई दी है। सीएम नीतीश ने कहा कि समाचारों के माध्यम से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के दिल्ली में परिणय सूत्र में बंधने की सूचना मिली है। तेजस्वी यादव को शादी की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के परिणय सूत्र में बंधने पर पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने भी शुभकामनाएं दी है। जीतन राम मांझी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि पुत्र समान युवा नेता तेजस्वी यादव को शादी की अनंत शुभकामनाएं। अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दी शहीदों को श्रद्धांजलि। पालम एयरपोर्ट पर राजनाथ सिंह एवं अजीत डोभाल रहे मौजूद। जी हाँ, सीडीएस जनरल बिपिन रावत समेत अन्य सैनिकों का पार्थिव शरीर कल शाम दिल्ली लाया गया। पालम एयरपोर्ट पर पार्थिव शरीर को रखा गया था, जहां पहुंचकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी समेत सभी सैन्य कर्मियों के पार्थिव शरीर पर पुष्प अर्पित की और शहीदों को श्रद्धांजलि दी। इस मौके पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, तीनों सेना के प्रमुख के अलावा सेना के कई अन्य बड़े अधिकारी भी मौजूद रहे। अगली बड़ी खबर, हेलीकॉप्टर क्रैश के बारे में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सदन में दी जानकारी। लैंड करने से सात मिनट पहले एयर ट्रैफिक कंट्रोल से टूट गया संपर्क और फिर घटी घटना। जी हाँ, तमिलनाडु में कुन्नूर में हुए हेलीकॉप्टर क्रैश में सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी समेत तेरह लोगों की मौत के मामले में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सदन में जानकारी दी है। यह पहला मौका है जब सरकार की ओर से इस घटना के बारे में कोई जानकारी सार्वजनिक की गई है। राजनाथ सिंह ने बताया कि इस घटना को लेकर जांच के आदेश दे दिए गए हैं। सीडीएस के साथ सभी जवानों का अंतिम संस्कार पूरे मिलिट्री सम्मान के साथ किया जाएगा। सदन में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बताया कि चौपर में सवार चौदह में तेरह लोगों की मौत हो चुकी है। उन्होंने यह भी बताया कि बचाव दलों ने बाकी तेरह लोगों को बचाने की हर संभव कोशिश की। घटना के बाद घायलों को वेलिंगटन अस्पताल ले जाया गया था। घटना में अकेले बचे ग्रुप कैप्टन वरुण फिलहाल लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर है। रक्षा मंत्री ने कहा कि जनरल बिपिन रावत अपने एक पूर्व निर्धारित समारोह में शामिल होने जा रहे थे। उन्होंने सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस पर सुलूर से उड़ान भरी। इसे बारह बजकर पंद्रह मिनट पर वेलिंगटन में लैंड करना था, लेकिन बारह बजकर आठ मिनट पर ही एयर ट्रैफिक कंट्रोल से संपर्क टूट गया। बड़ी खबर, नीतीश की शराबबंदी कानून से बिहार को नुकसान, मांझी बोले पुराना कानून ही ठीक था, कुछ लोगों को पीने की छूट देनी ही होगी। जी हाँ, बिहार में शराबबंदी कानून को पहले से ज्यादा सख्त तरीके से अमलीजामा पहनाने के लिए एक तरफ जहां नीतीश कुमार ने कमर कसी हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ से लगातार विपक्ष शराबबंदी कानून की समीक्षा की जरूरत तो बता रहा है। अब नीतीश कुमार के सहयोगी और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के अध्यक्ष जीतन राम मांझी ने भी बिहार में शराबबंदी कानून की समीक्षा करने की जरूरत बताई है। मांझी ने कहा कि बिहार में जो मौजूदा शराबबंदी कानून लागू है उसे राज्य को काफी नुकसान हो रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने बिना लगा लपेट कह दिया कि शराबबंदी कानून से बेहतर साल उन्नीस सौ इक्यानवे का पुराना कानून था। बिहार में नए शराबबंदी कानून के लागू होने के बाद राज्य को हुए नुकसान की गिनती जीतन राम मांझी ने कराई है। मांझी ने कहा कि आज बिहार में होटल उद्योग पूरी तरीके से चौपट हो चुका है। टूरिज्म इंडस्ट्री का हाल बेहद बुरा है। गया जैसी जगह पर जहां पहले टूरिस्ट बड़ी संख्या में आते थे, अब वह गया आने की बजाय कोलकाता चले जाते हैं। जो होटल कारोबारी गया में टूरिस्ट अट्रैक्शन के कारण कारोबार कर रहे थे, उनकी हालत पतली हो गई है। सरकार को राजस्व का भारी नुकसान हो रहा है। इतना ही नहीं, मांझी ने यह भी कहा कि बिहार में जिस तरह शराबबंदी लागू की गई है, उसके कारण अब अवैध कारोबार के नए नेटवर्क को खड़ा होने में मदद मिली है। बड़ी खबर, दिसंबर में गर्म दिन और रात में पारा सामान्य से चार डिग्री ऊपर, पंद्रह के बाद आएगी तापमान में गिरावट। जी हाँ, कई साल बाद दिसंबर माह में मौसम बदला हुआ है। इस बार ठंड की जगह गर्म पड़ रही है। दिन व रात का भी तापमान सामान्य से अधिक रहा है। अधिकतम तापमान तीन साल में सबसे अधिक रहा है, वहीं न्यूनतम तापमान भी नौ साल में सबसे अधिक रिकॉर्ड किया गया है। अगले पाँच दिनों तक मौसम में अधिक बदलाव की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने 15 दिसंबर के बाद ही तापमान में गिरावट की संभावना जताई है। अगली बड़ी खबर, राज्य में सात हजार एएनएम को अपने हाथ से नियुक्ति पत्र सौंपेंगे सीएम नीतीश, स्वास्थ्य विभाग ने शुरू की तैयारी। जी हां, बिहार के स्वास्थ्य विभाग में जल्दी सात हजार नए एएनएम की नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी कर दी जाएगी। बताया जा रहा है कि आगामी सप्ताह स्वास्थ्य विभाग को एक साथ सात हजार नए एएनएम मिल जाएंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि एएनएम को नियुक्ति पत्र खुद सीएम नीतीश कुमार के हाथों सौंपा जाएगा। स्वास्थ्य विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है।
बड़ी खबर, बिहार में अब जमीन की खरीद बिक्री में नहीं हो सकेगा धोखाधड़ी, एक क्लिक पर मिलेगा गिरवी जमीन की जानकारी, पोर्टल हुआ लॉन्च। जी हाँ, बिहार के किसी बैंक में गिरवी रखे गए भूखंड का पता लगाना आसान हो गया है। इसके लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने गुरुवार को एक पोर्टल जारी किया है। इस नई व्यवस्था से जमीन खरीद बिक्री में धोखाधड़ी करना कठिन हो जाएगा। जमीन खरीदने के पहले क्रेता इसकी जानकारी आसानी से ले सकते हैं कि वह जमीन कहीं गिरवी तो नहीं है। आपको बता दें कि W W dot land dot Bihar dot government dot in पर जमीन की कंप्यूटराइज जमाबंदी संख्या दर्ज करने पर उस जमाबंदी का पूरा विवरण नजर आएगा। अगर उस जमीन पर कर्ज ली गई है या उसे किसी अन्य प्रयोजन के लिए बंधक रखा गया है, पूरी जानकारी पोर्टल पर नजर आने लगेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में चालीस हजार पाँच सौ अठारह प्रधान शिक्षक और छः हजार चार सौ इक्कीस हेडमास्टरों की होगी नियुक्ति, आठ सौ पैंसठ नर्स की बहाली के लिए अंतिम चयन लिस्ट जारी। जी हाँ, राज्य के प्राथमिक और हाई स्कूलों में चालीस हजार पाँच सौ अठारह प्रधान शिक्षक व छः हजार चार सौ इक्कीस हेडमास्टरों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। इसी महीने शिक्षा विभाग बिहार लोक सेवा आयोग को प्रस्ताव भेज देगा। महीने के अंत तक विज्ञापन भी जारी हो जाने की संभावना है। माध्यमिक और उच्च माध्यमिक छः हजार चार सौ इक्कीस स्कूलों में प्रधान अध्यापक पद पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने के लिए रोस्टर क्लियरेंस पूरा हो चुका है। वहीं चालीस हजार पाँच सौ अठारह प्रारंभिक स्कूलों के लिए प्रधान अध्यापक पद के लिए रोस्टर क्लियरेंस बत्तीस जिलों में हो चुका है। इसके अलावा राज्य स्वास्थ्य समिति ने राज्य के शहरी क्षेत्रों में बाह्य सत्रों पर टीकाकरण सहित अन्य स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने व मॉडल इम्यूनाइजेशन सेंटर पर काम करने के लिए एएनएम बहाली की अंतिम चयन सूची जारी कर दी है। वर्ष 2020 में आठ सौ पैंसठ पदों के लिए बहाली निकाली गई थी। सभी पदों पर बहाली कर ली गई है। इनमें सामान्य पदों के लिए 225, ईडब्ल्यूएस के लिए इकसठ सहित अन्य कैटेगरी के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। बड़ी खबर, बिहार के स्कूली बच्चों को अब खाना खिलाएगा बेंगलुरु का अक्षय पात्र फाउंडेशन, अड़तीस हजार बच्चों को मिलेगा लाभ। जी हाँ, बेंगलुरु का अक्षय पात्रा फाउंडेशन अब पटना, दानापुर, फुलवार शरीफ के बच्चों को प्रधानमंत्री पोषण योजना के तहत दोपहर का खाना परोसेगा। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी और अपर मुख्य सचिव संजय कुमार की मौजूदगी में शिक्षा विभाग और अक्षय पात्रा फाउंडेशन के बीच बुधवार को इसको लेकर एकरनामा किया गया। अगली बड़ी खबर, खत्म हुआ किसान आंदोलन, 11 दिसंबर तक वापस घर लौटेंगे किसान, ढोल नगरी के साथ होगी घर वापसी। जी हाँ, बड़ी खबर राजधानी दिल्ली से आ रही है, जहां वर्षों से जारी किसान आंदोलन खत्म हो गया है। संयुक्त किसान मोर्चा ने आंदोलन खत्म करने का ऐलान कर दिया है। केंद्र सरकार द्वारा तीनों कृषि कानून वापस लिए जाने के बाद अब किसान आंदोलन में खत्म हो गया है। दिल्ली की सीमाओं पर डटे किसानों ने भी अब घर वापसी की तैयारी शुरू कर दी है।
और अंत की बड़ी खबर, विक्की की दुल्हन बनी कटरीना। जी हाँ, कटरीना कैफ और विक्की कौशल के फैंस को जिस वक्त का बेसब्री से इंतजार था, आखिर वह घड़ी आ ही गई। कटरीना अब विक्की की दुल्हन बन गई है। राजस्थान के सिक्स सेंसेस फोर्ट में दोनों ने सात फेरे लिए और फिर एक दूजे के हो गए। आपको बता दें कि राजस्थान के सिक्स सेंसेस फोर्ट में सात फेरे के बाद दोनों एक दूसरे के हो गए हैं। इस भव्य शादी में 120 मेहमानों को निमंत्रण दिया गया था, जिसमें बॉलीवुड के कई बड़े सेलिब्रिटी शामिल हुए। शादी को पूरी तरह से सीक्रेट बनाया गया था। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर नई गाइडलाइन जारी करनी चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।